महाराष्ट्र में जो मराठा आरक्षण का जो मुद्दा चल रहा है, इस मराठा आरक्षण के मुद्दे पर बहुत सारे मान्यवरों ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी है। अभी हम हमारे साथ संभाजी ब्रिगेड के प्रदेश अध्यक्ष एडवोकेट मनोज जी आखरे साहब है। आखरे साहब जी, आपकी मराठा आरक्षण के संदर्भ में भूमिका स्पष्ट कीजिए।
गए तीस सालों से मराठा आरक्षण इस महाराष्ट्र में लड़ा दिए जा रहा है। हमारी मांग ये है कि अगर संवैधानिक माध्यम से जाना है तो मराठा समाज को ओबीसी में समावेश करना चाहिए। मराठा समाज ओबीसी में समावेश करके उसकी आरक्षण मर्यादा ओबीसी की बढ़ानी चाहिए, तभी ये निर्णय लागू हो सकता है। अन्यथा ये लोग हमें ऐसे ही मूर्ख बनाएंगे और ऐसे आंदोलन बढ़ते जाएंगे। आज के दौर में ये आंदोलन हिंसक हुआ, ये क्यों हुआ? इसमें दोषी माननीय मुख्यमंत्री महोदय है। जब हमने कहा था मुख्यमंत्रियों को कि आप पंढरपुर को आना है, वारकरियों के सामने अगर आना है, विट्ठल के दर्शन को अगर आना है, तो आप जो मराठा मोर्चा में मांगे थी मराठा आरक्षण, और जो किसानों की मांगे थे और विद्यार्थियों की मांगे थे, महिलाओं की मांगे थी, जो जो मांगे थी वो मांगे का, वो जो मांगे हैं उसके बारे में आप विश्लेषण लेके वहाँ आइए कि वो मांगे कब पूरी होगी, क्या होगा, उसका डिटेल्स वहाँ पर जाहिर कीजिए। क्योंकि महाराष्ट्र के सब वारकरी वारकरी, कष्टकरी, श्रमकरी, ग्रामीण भाग के लोग लाखों की तादाद में वहाँ आते हैं, उनके सामने आप, आप, आपको ये बोलना है। ये अगर लेके आएंगे तभी आपको वहाँ आना है। लेकिन मुख्यमंत्री तो आए नहीं। उलट मुख्यमंत्री के माध्यम से मुख्यमंत्री ने क्या कहा कि मैं जाने वाला था, लेकिन वहाँ कुछ समाज कंटक सांप छोड़ने वाले हैं। अब मराठा समाज के लोग सांप छोड़ने वाले, अरे किसान लोग हैं, ये खेती में काम करते हैं, सवेरे चार बजे उठकर तीन बजे उठकर खेती में जाते हैं, पानी छोड़ते हैं और वो चिकड़ में काम करते हैं, जहाँ सांप आते हैं, चूहे आते हैं, बिच्छू आते हैं, सब जानवरों में रहते हैं ये लोग। ये सब काम करते हुए भी मुख्यमंत्री कहते हैं कि ये सांप छोड़ने वाले थे। इसी माध्यम से मुख्यमंत्री के ये बेताल वक्तव्य से ये महाराष्ट्र में आंदोलन छेड़ा गया कि इस मूर्ख मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री पर भरोसा कैसा किया जाए, और इसलिए महाराष्ट्र में आंदोलन हुआ। और जो चार लोग आज मरे महाराष्ट्र में, तो उसके लिए मुख्यमंत्री जवाबदार है। और मेरी माध्यम से, इस माध्यम से और राष्ट्रपति से, राज्यपाल से सबसे मांग है कि इस मुख्यमंत्री का राजीनामा लिया जाए, इसका रिजिग्नेशन लिया जाए और इसे आईपीसी सेक्शन 304, 304 ए और 306 के तहत इस पे गुनाह नोंद किया जाए और इन्हें अटक किया जाए। ये हमारी मांग है, क्योंकि ये शांततामय वातावरण बिगाड़ने के लिए जिसने कुछ किया है वो सब मुख्यमंत्री इसके लिए जवाबदार है, हमारा ये मानना है। और इसी माध्यम से हमने सारे मंत्रियों को, आज ये आंदोलन बहुत बड़ा बड़े पैमाने में छेड़ा गया है, ये लोक आंदोलन हुआ है, अभी हम संगठन के लोग इसमें लोग कुछ कर ही नहीं सकते। अब मेरा ये मानना है मुख्यमंत्री को कि इतना होते हुए भी आप संवाद नहीं कर रहे हो, किसी से बात नहीं कर रहे हो, इस पर मार्ग नहीं निकाल रहे हो। लेकिन अगर ये मरने वाले लोग कल मारने लग गए और कोई मुख्य मुख्यमंत्री, मंत्री, आमदार, खासदार इनके घरों पे अगर जाने लगे तो इन्हें रोकेंगे कैसे? ये हमारा सोशल व्यू के माध्यम से हमारा प्रश्न है मुख्यमंत्रियों को, क्योंकि हम सामाजिक संगठन, सामाजिक अंग से काम करते हुए हमें महाराष्ट्र में ये हिंसा नहीं चाहिए। लेकिन अगर मुख्यमंत्री शब्द नहीं खोलेंगे और ये लोग ऐसा करने जाएंगे तो इन्हें रोकेंगे कैसा और रोकेंगे कौन, ये प्रश्न हमारे सामने है। इसलिए मेरी आपके माध्यम से ये मा, मांग है कि मुख्यमंत्री नहीं तो राज्य महाराष्ट्र के महामहिम राज्यपाल ने इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए, क्योंकि ये इमरजेंसी है, आनी बानी की परिस्थिति यहाँ महाराष्ट्र में लागू है। न कोई मंत्रीगण पे न मुख्यमंत्री पे किस पे विश्वास रहा नहीं है, क्योंकि आज तक जिस जिस मंत्रियों को माननीय मुख्यमंत्री ने भेजा है उन्हें कोई भी निर्णय लेने का अधिकार न देते हुए भेजा था। इसलिए केवल केवल आश्वासन देकर मंत्रीगण अपने अपने घर पे गए हैं। लेकिन इस वक्त आश्वानों आश्वासनों की खैरात पे हम रहने चुप रहने वाले नहीं है। हमें निर्णय चाहिए, हमें न्याय चाहिए। जब तक हमें न्याय नहीं मिलेगा ये आंदोलन थमेगा नहीं। लेकिन एक आंदोलन को अगर थामना है तो आपको चर्चा करनी होगी और एक निर्णय लेना होगा तुरंत बैठकर, क्योंकि आनी बानी की परिस्थिति है। इसलिए राज्यपाल से मेरी विनती है, माननीय महामहिम राज्यपाल से, इनमें इसमें महामहिम राज्यपाल ने जाना चाहिए, मुख्यमंत्री से राजीनामा लेना चाहिए, उन्हें अटक करना चाहिए और ये महामहिम राज्यपाल ने इसमें हस्तक्षेप कर कर इस निर्णय के लिए आगे आना चाहिए, ये मेरी मांग है। जय जाओ, जय शिवराय।